दांत में कैविटी के कारण कई तत्वों के संयोजन से होती हैं। यहाँ दांत की कैविटी के कुछ मुख्य कारण बताए गए हैं। वन, बुरी मुंह स्वच्छता। पूर्ण रूप से ब्रशिंग और फ्लॉसिंग करने की कमी दांत पर प्लैक की इकट्ठा होने का कारण बनती है। प्लैक एक चिपचिपा कीटाणु परत होती है जो एसिड उत्पन्न करती है, जो दांत की पेशकश को नष्ट कर सकता है और कैविटी का कारण बनता है। टू, कीटाणु और एसिड उत्पादन। मुंह में स्वाभाविक रूप से कीटाणु होते हैं जो हमारे खाद्य पदार्थों में मौजूद शक्कर और कार्बोहाइड्रेट पर आहार करते हैं। ये कीटाणु एसिड उत्पन्न करते हैं जो धीरे धीरे दांत की पेशकश को क्षरण कर सकता है और कैविटी का कारण बनता है। यहाँ दिए गए कारण केवल कुछ हैं और अन्य भी कारण हो सकते हैं जो व्यक्ति के स्वास्थ्य, आहार और स्वच्छता प्रथाओं पर निर्भर करते हैं। अगर आपको दांतों की कैविटी है तो दंत चिकित्सक से परामर्श लेना ए ए बा दांतों की कैविटी से बचने के लिए निम्नलिखित समाधानों का पालन कर सकते हैं। वन, ठीक से ब्रश करें। दिन में कम से कम दो बार एक मुंह में उपलब्ध सभी दांतों को ठीक से ब्रश करें। एक सही ब्रश तकनीक का उपयोग करें और कम से कम दो मिनट तक ब्रश करें। टू, फ्लॉस का उपयोग करें। फ्लॉसिंग करने से दांतों के बीच मौजूद प्लैक को हटाने में मदद मिलती है। दिन में कम से कम एक बार फ्लॉस करें। थ्री, स्वस्थ आहार लें। खाद्य पदार्थों में शक्कर और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम करें। अधिक मात्रा में फल, सब्जियां और प्रोटीन युक्त आहार लें। फोर, दांत चिकित्सक का नियमित दौरा करें। नियमित रूप से दांत चिकित्सक का परीक्षण करवाएं और उनकी सलाह का पालन करें। वे आपको दांतों की स्वस्थता के बारे।